हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा सात की Worksheet No 14, जो कि 10 सितंबर 2021 की WORKSHEET है। बेटा आज का विषय है गणित और आज हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं रेखाएँ तथा कोण। तो चलिए हम समझते हैं कि कुछ यहाँ पे हमें कुछ टर्म्स हैं जो डिफाइन कर रखी हैं, उन्हें सबसे पहले हमें समझना है कि इन्हें क्या चीज़ कहते हैं, एग्जैक्टली ये क्या होती हैं। जैसे बिंदु है, इनका कोई माप नहीं होता, सिर्फ एक जगह पे ये स्थित होते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एक बिंदु लगा दिया तो यहाँ पे ये बीच में है एक बिंदु, ठीक है। दूसरा है रेखा, निश्चित माप नहीं होता है, बिंदुओं का समूह जिसे दोनों दिशाओं में बढ़ाया जा सकता है। यानी ऐसे बहुत सारे बिंदु हैं जो आपस में जुड़े हुए हैं, इसको आप इधर भी बढ़ा सकते हो और इसको आप इधर भी बढ़ा सकते हो, तो इसको आप कहेंगे रेखा, ठीक है। रेखाखंड क्या है, इस रेखा के किसी बीच में से दो हिस्से को निकाल लिया जाए, मतलब यहाँ से और यहाँ से कट करके इस हिस्से को निकाल लिया जाए, इतना सा हिस्सा जो बचेगा इसको हम कहेंगे रेखा खंड। नाम से ही पता चल रहा है कि रेखा का खंड है। उसके बाद है किरण। किरण का मतलब है कि रेखा को कहीं बीच से कट कर दिया जाए तो इधर का एक तरफ का जो हिस्सा बचेगा, चाहे ये वाला या जो दूसरी तरफ का हिस्सा बचेगा यानी कि ये वाला, ये दोनों बन जाएंगी किरणें, ठीक है। ये होगी पहली किरण और ये हो जाएगी दूसरी किरण, ठीक है। अब इसके बाद हम देखते हैं एक बिंदु से गुजरती किरणें, कितनी किरणें गुजर सकती हैं। देखो अगर एक बिंदु है, इसे बहुत सारी किरणें गुजर सकती हैं, एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, तो ऐसे ना जाने कितनी ही सारी किरणें यहाँ से निकल सकती हैं जिनको हम गिन नहीं सकते। तो इसका आंसर हम लिख देंगे अनगिनत किरणें, ठीक है। दूसरा है कोण। एक कोण दो किरणों के मिलने से बनता है। जैसे कि मान लो एक किरण ये है, दूसरी किरण ये है, इनके बीच में जो बन रहा है उसको हम कहेंगे कोण, ठीक है। यानी जब दो किरणें आपस में मिलती हैं तो उनके बीच में जो बनता है उसी को कहा जाता है कोण, ठीक है। उभयनिष्ठ बिंदु शीर्ष बिंदु कहलाता है, यानी ये वाला जो बिंदु है जहाँ पे दोनों किरणें मिलती हैं उसको हम कहते हैं शीर्ष बिंदु। कोणों को डिग्री में मापा जाता है, जैसे इसको अगर हम नापेंगे तो हो सकता है ये 20 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 40 डिग्री, कुछ भी इसका मान निकल सकता है। अब यहाँ पे हमें पूछ रखा है क्या एक सरल रेखा कोण हो सकती है। सिंपल एक ऐसी रेखा है तो क्या ये कोण हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। कैसे हो सकती है उसको हम थोड़ी देर बाद देखेंगे। अब यहाँ पे देखो पूरक कोण के बारे में बताया है। जब दो कोणों के मापों का योग 90 डिग्री है, जैसे मान लो एक कोण ये है जिसका मान है मान लो 20 डिग्री और दूसरा ये कोण है जिसका मान है 70 डिग्री। अगर हम दोनों को जोड़ते हैं तो 20 जमा 70 आ जाएगा 90 डिग्री, यानी ये दोनों कोण बनाते हैं, कैसे योग बनाते हैं ये ये दोनों हैं पूरक कोण। अगर हम बात करें समपूरक कोण की, तो जब दो कोणों के मापों का योग 180 डिग्री होता है तब हम उसे कहते हैं संपूरक कोण। जैसे मान लो ये है आ, मान लेते हैं 120 डिग्री और उसके बाद हम मान लेते हैं ये मान लो है 60 डिग्री, तो 120 जमा में 60 आ जाएगा 180। तो ये जो दोनों कोण हैं वो बनाते हैं समपूरक कोण, यानी दो कोणों को जोड़ने पे मान आता है 180 डिग्री। उसके बाद है आसन्न कोण। तो देखो ऐसे दो एक दूसरे से सटे हों, आसन्न कोणों में उभयनिष्ठ शीर्ष एवं उभयनिष्ठ भुजा होती है। देखो मान लो आ, ये कोण है, ये पहला कोण और ये दूसरा कोण। अब इसके बीच की जो भुजा है ये दोनों कोण में आ रही है, इस वाले कोण में भी आ रही है और इस वाले कोण में भी आ रही है। और इसके अलावा एक इसकी कॉमन बिंदु होना चाहिए जो कि हमें यहाँ पे शीर्ष वाला बिंदु नज़र आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला कोण मान लो हमने नाम ले दिया इसका ए, ये हमने मान लिया ओ रख दिया नाम, ये रख दिया बी और ये रख दिया सी। तो पहला कोण है ए ओ बी और दूसरा कोण बन जाएगा बी ओ सी, यानी ये वाला। तो इस तरीके से ये दोनों ही जो कोण है वो कहलाएंगे आसन्न कोण, ठीक है। उसके बाद है रैखिक युग्म। एक रैखिक युग्म ऐसे आसन्न कोणों का योग होता है जिनकी भुजाएं विपरीत दिशा में किरणें होती हैं। जैसे देखो हमने एक कोण बनाया ये वाला और दूसरा हमने कोण बना दिया मान लो ये वाला। तो अब ये जो रेखा है ये तो समान है, हमें ऐसा लग रहा है कि एक ये रेखा थी, इसके ऊपर एक दूसरी रेखा खींच के हमने कोण बना दिया है, जबकि एग्जैक्टली होता क्या है कि एक कोण ऐसा है और दूसरा कोण ऐसा आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं रैखिक युग्म, यानी कि इन दोनों कोणों का जोड़ 180 डिग्री होना चाहिए। अब आपको कन्फ्यूजन होगा कि रैखिक युग्म में और समपूरक कोण में क्या अंतर है। तो रैखिक युग्म होते हैं कि ये एक ही रेखा पे बने हुए कोण होते हैं और इन दोनों कोणों का जोड़ 180 डिग्री होता है, जबकि संपूरक कोण ऐसे हो सकते हैं कि एक ऐसा हो और दूसरा ऐसा हो, मतलब वो अलग-अलग हो सकते हैं, जबकि रैखिक युग्म में ये दोनों ही कोण साथ में होने ज़रूरी होते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखो हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं। पहला प्रश्न है निम्नलिखित कोणों को पहचानिए। पहला है आसन्न कोण, तो आसन्न कोण इनमें से है ये वाला, इनमें से पहला कोण है ये वाला और दूसरा कोण है ये वाला, ठीक है। दूसरा है आसन्न पूरक कोण। देखो आसन्न कोण होने चाहिए यानी साथ साथ होने चाहिए, और दूसरा है कि पूरक कोण होने चाहिए, और पूरक कोण कैसे होते हैं, 90 डिग्री के। तो अगर हम इस कोण की बात करें तो ये 90 डिग्री भी है और ये दोनों कोण आसन्न कोण भी बनाते हैं। तो इसका मतलब पहले का आंसर था ये और दूसरे का आंसर हो जाएगा ये वाला ऑप्शन, ठीक है। तीसरा है रैखिक युग्म। तो रैखिक युग्म मतलब ऐसे कुछ कोण होने चाहिए जो एक ही रेखा पर बने हुए हों, तो एक ही रेखा पर बने हुए ये वाले कोण हैं, तो ये आ जाएगा तीसरे प्रश्न का उत्तर। और चौथा है समपूरक कोण, यानी कि दोनों कोणों का जोड़ 180 डिग्री होना चाहिए, तो ये आ जाएगा ये वाला, क्योंकि 130 जमा में 50 होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू।
इसमें हमने बोला है कि दी गई आकृति में x का मान निकालिए। तो देखो ये कोण और ये कोण मिलकर बनाते हैं रैखिक युग्म, और रैखिक युग्म का मान होता है 180 डिग्री, यानी कि हम सिंपल करेंगे x जमा में 150 कितना आना चाहिए, 180 डिग्री। तो x का मान हम कैसे निकालेंगे, 180 ये इधर जाए, 150 इधर जाएगा तो घटा में 150 आ जाएगा, तो x का मान आ जाएगा 180 घटा में 150 यानी कि 30 डिग्री। तो x का मान निकल गया कितना, 30 डिग्री। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। तो तीसरे प्रश्न में हमसे कहा हुआ है कि जब घड़ी में दोपहर साढ़े तीन बजे होते हैं तो घड़ी की दोनों सुइयां क्या कोण बनाती हैं। तो सबसे पहले हम देखो घड़ी बना लेते हैं। ये है घड़ी एक, अम, ये है बारह, ये है तीन, ये है छः और ये है नौ। इसके बीच में ये बन जाएगा एक और दो और इधर बन जाएगा चार और पाँच। अभी देखो साढ़े तीन बज रहे हैं, इसका मतलब छोटी सुई तो तीन से थोड़ी सी आगे हो जाएगी और जो बड़ी वाली सुई है वो होगी छः पे। तो इसका मतलब ये जो कोण बन रहा है वो नब्बे डिग्री से थोड़ा सा कम है और नब्बे डिग्री से कम कोण को हम कहते हैं न्यून कोण। तो इसका मान है, हम इसका आंसर लिख देंगे कि न्यून कोण। क्वेश्चन पूछा था जब घड़ी में दोपहर के साढ़े तीन बज रहे हों तो घड़ी की सुइयां क्या कोण बनाती हैं। तो हम क्या कोण बना रही हैं एग्जैक्टली वो निकालना तो थोड़ा टफ है, पर कितने डिग्री का है वो नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन हम ये निकाल सकते हैं कि वो अधिक कोण है या न्यून कोण है या कैसा कोण है। तो हमने देखा कि ये कोण हो जाएगा न्यून कोण, ठीक है, क्योंकि ये नब्बे डिग्री से थोड़ा सा कम का कोण है। तो बेटा ये थी आज की हमारी मैथ्स की WORKSHEET. आई होप आपको ये WORKSHEET अच्छे से समझ में आ गई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.